Hello students, welcome और welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. तो students, an elementary school classroom in a slum ये हमारी पोएम है जिसके कि हम extract based question and answers को कवर कर रहे हैं और ये आपके class 12th Flamingo book का Chapter नंबर सेकंड है जो कि एक पोएम है और जो कि Stephen Spender ने लिखी है। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स अपने स्टेंजा को। तो स्टेंजा है the stunned unlucky heir of twisted bones reciting a father's gnarled diseases, कि एक जो मुड़ी हुई जो बदकिस्मत एक वारिस है, उत्तराधिकारी है, जिसकी की हड्डियाँ ट्विस्टेड है, मुड़ी हुई हैं, वो रिसाइट कर रहा है किस चीज़ को, कि अपने फादर के ऐठे हुए डिसीज़ को, कि उसके फादर को एक ऐसी बीमारी है जो कि उसको भी विरासत में मिल गई है। His lesson from his desk, और वो अपनी डेस्क में जो पुस्तक है उसकी, वहाँ से एक लेसन को भी वो रीड कर रहा है और इसके साथ साथ वो अपने फादर की बीमारी को भी बता रहा है। At back of the dim class one unnoted sweet and young, अब जो पीछे क्लासरूम में एक जिसको कि नोटिस नहीं किया जा रहा है, एक बच्चा बैठा हुआ है जो कि डिम लाइट में है। And young his eyes lives in a dream, और वो एक यंग लड़का है और उसकी जो आंखें हैं उसमें अभी भी सपने भरे हुए हैं। Of squirrels in the trees room other than this, और वो किस चीज़ के सपनों में डूबा हुआ है कि शायद उसे जो पेड़ के अंदर जो अपना घर बना लेती हैं गिलहरियाँ, वो उसके सपनों में खोया हुआ है, उसकी आंखों में सपने तैर रहे हैं। तो ये एक क्लासरूम का सीन है स्टूडेंट्स, जहाँ पर कि एक पुअर बच्चा बैठा है जिसकी हड्डियाँ जो है मुड़ी हुई हैं और उसके फादर से उसको ये बीमारी मिली है विरासत में। और इसके साथ साथ एक दूसरा बच्चा है जो कि क्लास में बिल्कुल पीछे डिम लाइट में बैठा है, जिसको नोटिस नहीं किया गया और उसकी आंखों में सपने हैं। तो इस स्टैंजा से जो क्वेश्चन बन सकते हैं वो है, तो क्वेश्चन नंबर 1 है, who is the unlucky heir and what will he inherit, कि यहाँ पर जो बदकिस्मत उत्तराधिकारी है वो कौन है और उसने क्या अपनी विरासत में पाया है। तो आंसर है the lean and thin boy having rat's eyes and a stunt growth in the unlucky heir, कि यहाँ पर एक लड़का है जो कि बहुत ही ज़्यादा पतला है, कमज़ोर है और उसकी आंखें कुपोषण की वजह से रैट्स की आइज़ की तरह लगती हैं, चूहे की आंखों की तरह लगती हैं और उसकी जो ग्रोथ है वो रुक चुकी है और उसने यही बदकिस्मती जो है विरासत में पाई है। This boy is unlucky as he has inherited a disease from his father due to which he has got a deformed body. अब ये जो लड़का है ये बहुत ही ज़्यादा बदकिस्मत है और जिसने विरासत में इस बीमारी को अपने फादर से पाया और इसी वजह से उसकी जो बॉडी है वो डिफॉर्म्ड है, यानी कि किसी फॉर्म में नहीं है, उसकी मुड़ी हुई हड्डियाँ हैं। Instead of receiving any advantage from his father, he has inherited a disease. उसने अपने फादर से और किसी भी तरीके की कोई एडवांटेज नहीं ली है, कोई मदद नहीं ली है। उसके फादर जो है अमीर नहीं है, विरासत में उसने धन नहीं पाया, खुशियाँ नहीं पाई, अपने लिए जीवन की अनेकों वस्तुएं नहीं पाई जो कि अक्सर बच्चे अपने फादर से पाते हैं, बल्कि उसने विरासत में इस बीमारी को अपने फादर से पा लिया। तो यहाँ पर ये एक लड़का है, बच्चा है, जिसने कि विरासत में, जो कि एक बदकिस्मत उत्तराधिकारी है और जिसने विरासत में इस बीमारी को पाया है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the stunted boy reciting? कि जो स्टंटेड बॉय है, जिसकी बॉडी का विकास नहीं हो पाया है, वो स्टंटेड बॉय क्या रिसाइट कर रहा है? तो आंसर है, this handicapped boy is sitting on his bench and studying his lesson. अब ये जो हैंडीकैप्ड लड़का है, विकलांग लड़का जो है, ये अपने बेंच पर बैठा है और अपने लेसन को रीड कर रहा है। He is talking his father's disease in a very systematic way, और उसके साथ साथ वो अपने फादर की इस बीमारी के बारे में बड़े ही सिस्टमेटिक वे से बात कर रहा है, बता रहा है। तो एक तरीके से वो अपने स्टडी में अपने लेसन को भी रिसाइट कर रहा है और उसके साथ साथ वो अपने फादर की बीमारी को भी एक तरीके से रिसाइटिंग कर रहा है, उसके बारे में वो बात कर रहा है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who is the sitting at the back of the dim class? कि पीछे जो डिम लाइट है, यानी कि धुंधली सी अंधेरे में क्लास में पीछे कौन बैठा हुआ है? तो आंसर है, at the back of the classroom in a dim dark area was a small boy who was not visible to the poet. अब ये जो क्लासरूम के बिल्कुल पीछे जहाँ पर कि बिल्कुल डिम लाइट है, अंधेरा एरिया है जहाँ पर, और वहाँ एक छोटा लड़का बैठा हुआ है जो कि बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा है और पोएट भी उसको नहीं देख पाया, because he was sitting in the dark, क्योंकि वो अंधेरे में बैठा हुआ है। The poet could see the eyes of the boy. अब जो पोएट है वो इस लड़के की आंखों में देख सकता है, which were bright and full of dreams, जिसकी आंखों में बहुत चमक है और इसकी आंखें सपनों से भरी हुई हैं। He was not paying attention in class. अब उसका ध्यान बिल्कुल भी क्लास की तरफ नहीं है कि क्लास में क्या हो रहा है, कौन क्या कर रहा है या कौन उन्हें क्या पढ़ा रहा है, बल्कि उसकी आंखें सपनों से भरी पड़ी हैं और वो क्लास में बिल्कुल पीछे बैठा है अंधेरे में और जिसको कि नोटिस नहीं किया जा रहा बिल्कुल भी। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, His eyes like in a dream, what dream does he have? कि उसकी आंखों में सपने भरे हैं तो उसकी आंखों में क्या सपने हैं, वो किस तरीके के सपने देखता है या उसकी अभिलाषा है। तो आंसर है द बॉय सीम्स होपफुल, कि जो लड़का है वो उम्मीद से भरा हुआ नजर आता है। The boy seems hopeful. It seemed like he was more interested in playing with the squirrels in the tree house. और ऐसा लगता है उसे देखकर कि वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है कि वो जो गिलहरियाँ जो पेड़ों में अपने घर बना लेती हैं और वो वहाँ पर खेल रही हैं, तो वो भी उनको साथ खेलना चाहता है, उनको खेलते हुए देखना उसको बहुत ज़्यादा पसंद है। He dreams of many things other than this dim and unpleasant classroom. अब जो उसके सपने हैं वो बहुत अलग-अलग चीज़ों के लिए है, जो कि बहुत ही डिम और अनप्लेजेंट वातावरण में क्लासरूम में सबसे पीछे बैठा हुआ है और वो अननोटिस्ड है। Such as green fields, open areas, open seas and happy environment. और उसके क्या सपने हैं कि वो हरे भरे घास के मैदान देखना चाहता है, ओपन समुद्र देखना चाहता है और उसके साथ साथ वो खुशनुमा माहौल चाहता है, एक ऐसा एनवायरनमेंट चाहता है जहाँ वो खुशीपूर्वक अपनी लाइफ को बिता सके। तो वो जो उसके सपने अपने लेकर बैठा हुआ है और उसके अलावा वो जिस क्लासरूम में बैठा है वो बड़ा गंदा सा है, घुटन भरा है, वहाँ हवा तक नहीं आती, अच्छा रोशनी नहीं है, अच्छी हवा नहीं है। तो उससे बिल्कुल अपोजिट वो अपनी आंखों में सपने रखता है कि वो एक खुशनुमा माहौल में जाए जहाँ पर खुले हरे भरे मैदान है, खुला आसमान है और वहाँ पर ओपन सीज है, खुला समुद्र है। तो अपनी वर्तमान कंडीशन से बिल्कुल ऑपोजिट सपने जो हैं उसकी आंखों में भरे हुए हैं। तो स्टूडेंट उम्मीद है ये आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.